ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। देख रहे हैं आप ABP Ganga. अवैध शराब बेचने से या फिर इस वजह से किसी की मौत होती है तो मृत्यु दंड का कानून है, प्रावधान है, लेकिन इस व्यवसाय से जुड़े लोग हैं, उनके हौसले पस्त होने का नाम नहीं लेते। उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से जहरीली शराब का कहर देखने को मिला है बाराबंकी में, जहां मौत के आंकड़े को 10 बताया जा रहा है और अब तक सस्पेंड किए जा रहे लोगों की संख्या भी 10 है। लेकिन क्या आबकारी विभाग की नजर में 10 लोगों की जिंदगी और 10 लोगों की नौकरी एक तराजू पर तोली जा सकती है? क्या इतने कड़े कानून, इतने कड़ी सजा के बावजूद सबक सीखता विभाग नजर आया है? जहां चुनाव से पहले ही देवरिया में, चुनाव से पहले ही ऐसी जगह हैं, चाहे कानपुर देहात है, वहां पर जहरीली शराब से लोगों ने अपनी जानें गंवाई हैं। बावजूद इसके क्या विभाग की सतर्कता या कोई भी एक स्ट्रिक्ट एक्शन हमारे आपके सामने नजीर बन के आया है? जाहिर तौर पर नहीं। अगर होता तो आज 10 लोग अपनी जिंदगी से हाथ नहीं धो बैठे। ये जो गांव की तस्वीर देख रहे हैं बाराबंकी की, यहां पर 10 लोगों की जिंदगियां खत्म नहीं होती क्योंकि इन लोगों ने लाइसेंस वाली दुकान से शराब खरीदी थी। इन्होंने ठप्पा लगा था सरकार का कि ये शराब सुरक्षित है, आप सेवन कर सकते हैं। इसीलिए आबकारी विभाग पे तमाम आला अधिकारी, इंस्पेक्टर जिनकी मोटी तनख्वाह होती है, बिठाए जाते हैं ये समझ के कि अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं, लेकिन उनकी जिम्मेदारी का ऐसा खामियाजा किसी की जिंदगी छीन ले, उसके बाद ये जहरीली शराब के कारोबार पर क्या एक्शन लिया जाएगा? क्या वही घिसा पिटा जांच वाला झुंझुना आम लोगों के हाथ में होगा? तो बाराबंकी से जहरीली शराब से मौत का मामला, मौत का आंकड़ा और भी बढ़ गया है। विभाग की ओर से 5 लोगों की पुष्टि की जा रही है, जबकि अब तक 10 लोगों की जान जा चुकी है। तो सरकारी ठेके से शराब खरीदकर पी थी इन्होंने और 10 लोग अपनी जिंदगी से हाथ गंवा बैठे हैं। कमिश्नर फैजाबाद भी बाराबंकी के लिए रवाना हो चुके हैं। इस पूरे मामले को सीएम ने संज्ञान लिया है, संवेदना व्यक्त की और साथ ही में आदेश दिया है कि जल्द से जल्द गुनाहगारों को पकड़ा जाए, उनके नाम सामने आए। लेकिन कितनों के नाम सामने आएंगे जहां पर पूरे विभाग की मिली भगत का मामला हो? अगर कुएं में भांग हो तो फिर किसका किसका नाम लिया जाएगा, ये देखने वाली बात है। कमिश्नर फैजाबाद बाराबंकी के लिए रवाना हो चुके हैं। पूरे मामले पर अब जांच की जो प्रक्रिया है, अगर मिली भगत है तो आपस में जांच करके कैसी रिपोर्ट बनाएंगे ये तो आम इंसान भी बता सकता है। इसीलिए फैजाबाद से भी अधिकारियों को भेजा जा रहा है। लेकिन देखना है कि इस तरह की जांच कब तक इसका रिजल्ट आता है, कब तक इस पे फैसले आते हैं। आईजी रेंज फैजाबाद को भेजा गया है क्योंकि अगर उसी विभाग को सौंप दी जाती है ये जानकारी कि जाइए आप ही साहब जांच करके रिपोर्ट बना दीजिए, तो आप सोच लीजिए कि क्या एक ऐसा विभाग सिर्फ एक कड़ी गलत होने की वजह से 10 लोगों की जान गई है, क्या ये एक दिन का खेल रहा होगा? ये तो हम आप भी समझ सकते हैं कि इसमें कहीं ना कहीं ऊपर तक साख होती है, पहुंच होती है तभी, क्योंकि गांव वाले बता रहे हैं कि जहरीली शराब की फैक्ट्री भी थी, अवैध फैक्ट्री भी थी जहां से मिलावट की जा रही थी।
चलिए संतोष हमारे सहयोगी सीधे जुड़ चुके हैं, उनसे जानते हैं, पूछते हैं। संतोष, गांव में इस वक्त मातम पसरा होगा, लोग सदमे में होंगे कि सरकारी मुहर लगी है, ठप्पा लगा है दुकान पे, बावजूद इसके मौत बिक रही है।
बिल्कुल, हम Barabanki के रानीगंज उस गांव में हैं जहां पे आज मौत का मातम पसरा हुआ है। गांव में सन्नाटा है और हम उस परिवार में हैं जहां पर कहा जाए कि पिता और उसके मौत अपने एक परिवार को उजाड़ दिया है। मेरे पीछे
तो ये तस्वीरें हैं, संतोष के साथ हम जुड़ने की कोशिश करें। संतोष उस गांव में मौजूद हैं जहां पर परिवार ने अपनों को खोया है, बातचीत करने की कोशिश की जा रही है। सिग्नल की प्रॉब्लम थोड़ी सी जरूर आ रही है, लेकिन हम प्रयास कर रहे हैं संतोष संतोष से जुड़े और उस परिवार से जुड़ने की कोशिश करें। हालांकि क्या ही कोई कह सकता है, क्या ही इस मौके पर बातचीत की जा सकती है। जिनके एक साथ दस अर्थियां घर में रखी हों, उनसे क्या बात किया जाए, ये भी अपने आप में समझ से परे है, क्योंकि इनका दुख दर्द कोई विभाग नहीं समझ सकता। जहां पर इस वक्त हमारे संवाददाता खड़े हैं, ये बताने के लिए काफी है कि जहां दस अर्थियां एक साथ घर में रह जाएं, उस घर की ही नहीं बल्कि गांव की क्या हालत होगी।
ऐसा सामने तो हटिए मैडम।
तो ये तस्वीरें Barabanki की हैं, जहां पर एक परिवार के दस लोग अपनी जिंदगी गंवा चुके हैं जहरीली शराब, जो कि लाइसेंस वाली सरकारी दुकान से खरीदी गई।
ये बड़ी दुखद घटना है और ये दुर्भाग्य का विषय है कि प्रदेश के अंदर पिछले सालों कई घटनाएं घट चुकी हैं। हमारी पार्टी ने कई बार मांग की कि इस पर बड़ी बड़ी कार्रवाई की जाए। जांच होती है, इसके बाद सब खत्म हो जाता है, ठंडा मामला पड़ जाता है। हम उत्तर प्रदेश सरकार से आज मांग करते हैं कि जो भी दोषी व्यक्ति उनके कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो, सजा मिले, जेल भेजने का काम करे। कम से कम गैंगस्टर, रासुका जैसी धाराओं से इनको जेल के अंदर भेजा जाए। ये शराब माफिया जो गलत काम करने वाले हैं, जब तक बड़ी कार्रवाई नहीं होगी, इनका मनोबल नहीं टूटेगा, ये जेल के अंदर जब तक नहीं जाएंगे ऐसे कारोबार करते रहेंगे।
कानून तो इतने कड़े हैं कि जान मृत्यु दंड का भी प्रावधान है, लेकिन डर किसे है? दंड तो भोगती है आम जनता, जो सरकारी दुकान से, लाइसेंस वाली दुकान से शराब खरीदने के बाद घर ले आते हैं मौत, और पूरे परिवार में मातम पसरा है इस वक्त। हमारे सहयोगी संतोष परिवार के साथ मौजूद है, हम कोशिश कर रहे हैं कि उनसे जुड़ें। संतोष, आप परिवार के सामने खड़े हैं, मुझे नहीं लगता कोई भी ऐसे मौके पर बातचीत करने के लिए सक्षम होता है। जिसके घर में दस अर्थियां खड़ी हों, रखी हों, वहां पे माहौल कैसा है ये पूछने की जरूरत नहीं है, लेकिन आसपास के लोगों से बातचीत करके क्या पता चल रहा है?
कौन बात करेगा? बात
कोशिश की जा रही है यहाँ पर अभी।
गांव में मौत का मातम पसरा हुआ है, सन्नाटा पसरा हुआ है। आज जो कुछ हुआ Barabanki के इस रामनगर के सूरतगंज गांव में, वो अपने आप में बहुत दर्दनाक है। हर किसी को स्तब्ध है कि आखिर सरकारी ठेके में जहरीली शराब जो बेची जा रही थी, इसके लिए जिम्मेदार कौन है। परिवार उजड़ गया, एक पूरे परिवार में पिता और उसके तीनों बेटों की मौत हो गई। मेरे पीछे उन दो बेटों की शव पड़े हुए हैं, मां बिलख रही है। अपने आप में ये दर्दनाक ये तस्वीरें हैं जिनको कि हम अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं। बहुत दर्दनाक है ये। पूरे गांव में जिस तरीके से कोहराम मचा हुआ है, लोग पहुंच रहे हैं, ढाढ़स बंधाते नहीं बंध रहा है, औरतों के रोना बिलखना मचा हुआ है। जो पिता है छोटे लाल, मुकेश, रमेश, सोनू, तीन और चारों लोगों की मौत हो गई है। मुकेश और रमेश की शव हमारे सामने है और इसके कहा जाए कि छोटे लाल और सोनू जो घर का
परिवार के अलावा पूरे गांव में मातम पसरा हुआ।
Barabanki में ही पूरा एक परिवार के अलावा पूरे गांव में मातम पसरा हुआ है। अब तक 10 लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। कार्रवाई के नाम पर अगर कहा जाए तो भले ही एसओ रामनगर और सीओ रामनगर को डीजीपी ओपी सिंह ने सस्पेंड कर दिया हो, आबकारी विभाग के अधिकारियों को खुद मुख्यमंत्री ने सस्पेंड किया हो, लेकिन सवाल इस बात का है कि जब जहरीली शराब के पीछे जो भी जिम्मेदार हों उनके लिए सजाए मौत का अगर फरमान है, कानून बनाया हुआ है, तो आखिर कब तक उत्तर प्रदेश के गांव में, ऐसे सूरतगंज जैसे गांव में लोग ऐसे ही परिवार उजड़ते रहेंगे? आखिर ये अफसर क्यों अपनी जेबें भरने के लिए इस तरीके से एक जहरीली शराब और अवैध शराब के कारोबार को पनपने देते हैं? एक बड़ा सवाल है। और ये सिर्फ Barabanki में नहीं, चुनाव से पहले देवरिया, सहारनपुर, उन्नाव, कानपुर देहात, लखनऊ, ऐसे हर शहर में कहा जाए कि ऐसी जहरीली शराब से मौत का मातम पसरा था। कार्रवाई के नाम पर सिर्फ सस्पेंशन हुआ, कुछ मुकदमे हुए, जांच का झुंझुना बजाया गया, लेकिन जांच के बाद कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की गई जो नजीर बन सके, जो लोगों में एक नजीर बन सके। लो, लोग ढाढ़स बंधाने पहुंचे हुए हैं, गांव में लोग।
तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं ABP Ganga पर, हम संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं संतोष। और इस गांव की स्थिति जहां पर एक घर के आगे 10 शव हैं, सबने सरकारी ठेके से शराब खरीदी थी और आज सुबह कुछ ये मंजर है। तो ये गांव है जहां गांव वाले इकट्ठे हो गए हैं। इस पूरे मौके पर किसी के कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे ढांढस बधाया जाए, जहां एक दो नहीं बल्कि 10 सदस्य एक परिवार से अपनी जिंदगी खो चुके हैं। और पीछे इतने सारे सवाल हैं जिसमें 10 लोगों के सस्पेंशन की खबर आ रही है विभाग की ओर से कि 10 लोगों की शायद नौकरी खतरे में है
पूरे गांव में मातम पसरा हुआ, अब तक 10 लोगों की मौत की पुष्टि।
और मौत की पुष्टि में भी लेकर कई व्यवधान से चल रहे हैं, जहां पर 5 की पुष्टि विभाग की ओर से की गई है जबकि शव है 10।
तो Barabanki से ये दुखद तस्वीर, जहां आबकारी विभाग की लापरवाही के भेंट चढ़े हैं 10 मासूम। हमारे सहयोगी संतोष इस वक्त गांव में मौजूद हैं, उस परिवार के पास मौजूद हैं, जहां गांव वाले भी कुछ कह नहीं पा रहे हैं, कुछ समझ नहीं पा रहे हैं। मतलब समझ से परे है कि विभाग की शिथिलता, विभाग की लापरवाही, लेकिन 10 लोगों की जान उसके बदले में कैसे आ सकती है? और फिर उसे तोलने के लिए क्या नौकरियां या सस्पेंशन या जांच काफी है? ये बड़ा सवाल है।